हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं प्रणव और आप देख रहे हैं हमारा चैनल स्टडी सिक्सटीन। स्टडी सिक्सटीन पर आज हम लोग बात करेंगे सागर ज़िले के बारे में और इस वीडियो में जानेंगे सागर ज़िले के बारे में महत्वपूर्ण तथ्य और साथ ही साथ बात करेंगे सागर ज़िले के वो कौन कौन से क्वेश्चन हैं जो M P P S C, M P police, M P पटवारी और एमपी जेल प्रहरी में पूछे जाते हैं और इनकी पूछे जाने की संभावना ज़्यादा रहती है। और साथ ही साथ इस वीडियो में बात करेंगे कि सागर ज़िले में कितनी तहसील हैं या सागर संभाग में कितने ज़िले हैं या सागर ज़िले के कौन कौन से दर्शनीय स्थल हैं या सागर के ज़िले सागर ज़िले के बारे में वो सब कुछ जानेंगे जो madhya pradesh के पॉइंट ऑफ व्यू से सागर ज़िले को विशेष बनाता है। साथ ही साथ देश के लिए भी सागर ज़िले के कौन कौन से तथ्य महत्वपूर्ण हैं, जैसे कि भारत में सती प्रथा का पहला उल्लेख सागर ज़िले में मिला था, तो सागर ज़िले की कौन सी जगह पर सती प्रथा का पहला उल्लेख मिला था यह जानेंगे। साथ ही साथ यह जानेंगे कि madhya pradesh की सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जिसे हिंदी में वन्यजीव अभ्यारण्य कहते हैं, वो सागर ज़िले में कहाँ पर है और जानेंगे कि सागर ज़िले में कौन कौन सी विधानसभा हैं। और भी कुछ जानेंगे इस वीडियो में सागर ज़िले के बारे में वो सब कुछ जो आपको अभी तक नहीं पता था और अगर पता था तो आपका रिवीजन होगा। तो वीडियो को देखिए पूरा और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। तो हम शुरू करते हैं सागर ज़िले के बारे में। जैसा कि आपको पता है, सागर ज़िला एक madhya pradesh के बावन जिलों में से एक ज़िला है और सागर ज़िला जिला होने के साथ ही साथ संभाग भी है। madhya pradesh में दस संभाग हैं और बावन ज़िले हैं। ज़िलों की संख्या बढ़ती घटती रहती है और दस संभाग हैं। तो उन दस संभाग में से एक सागर भी एक संभाग है और इन बावन जिलों में से जो अभी नया जिला बना है निवाड़ी, वो सागर संभाग का ही पार्ट है और टीकमगढ़ से अलग होकर बना है। तो इसकी वीडियो हम लोग अभी बात बाद में करेंगे, पहले हम लोग सागर जिले के बारे में जानते हैं। तो सागर सबसे पहले तो जिला है और संभाग भी है। तो सागर का जो नाम है वो सौगढ़ से आया है। सौगढ़, गढ़ का मतलब होता है हिंदी में किला, तो सौ किलों से सौ गढ़ बना, सौ किलों से सौ गढ़ और सौ गढ़ से सौगढ़ बना। इसलिए आपने पहले देखा होगा स्टेशन पर या कहीं पर भी लिखा आता है S A U G O R, Saugarh से टूट कर फिर बना है सागर। इस प्रकार से यह सागर बना है। कभी कभार आपसे इंटरव्यू में पूछा जाता है कि सागर कैसे बना है, तो सौगढ़, सौगढ़ का हिंदी में मतलब होता है सौ किले, तो सौ गढ़ फिर उससे बना Saugarh S A U G O R और उससे बना फिर सागर। और सागर लाखा बंजारा झील के लिए भी फेमस है। कोई कोई कहता है कि इस सागर, इस जो तालाब है इसका आकार बड़ा है इसलिए इसका नाम सागर पड़ा। तो अब हम लोग सागर के बारे में महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। सागर जिले से जानने से पहले थोड़ा सागर संभाग को जानते हैं। सागर जिला जिला होने के साथ साथ संभाग भी है और सागर संभाग में छः जिले आते हैं। एक क्वेश्चन यह बन सकता है एम पी पी एस सी या एमपी जेल प्रहरी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कि सागर संभाग में कितने जिले आते हैं और कौन कौन से जिले हैं। तो सागर संभाग में छः जिले आते हैं। कौन कौन से हैं? छतरपुर जिला आता है, दमोह जिला आता है, पन्ना जिला आता है जहाँ पर हीरा पाया जाता है, और सागर खुद आता है, और टीकमगढ़ जिला आता है, साथ ही साथ निवाड़ी जिला आता है। और ये निवाड़ी वही जिला है जो टीकमगढ़ से अलग होकर बना है और ये नया जिला बना है, इसलिए पूछा जा सकता है कि जो निवाड़ी जिला है वो किस जिले से अलग होकर बना है। तो जो निवाड़ी जिला है वो टीकमगढ़ से अलग होकर बना है। और क्वेश्चन यह बन सकता है कि निवाड़ी किस संभाग में आता है, तो टीकमगढ़ संभाग में नहीं आता। टीकमगढ़ एक जिला है और टीकमगढ़ जिला से अलग होकर ही निवाड़ी भी अब स्वयं जिला बन गया है। लेकिन ये सारे जिले आते हैं सागर संभाग में। madhya pradesh में दस संभाग हैं, उसकी वीडियो हम लोग बना चुके हैं, आपने अगर नहीं देखी तो वो जाकर देख लीजिए। तो सागर एक संभाग है, madhya pradesh में दस संभाग हैं और सागर संभाग में छतरपुर आता है जहां पर महाराजा छत्रसाल यूनिवर्सिटी है, दमोह आता है, पन्ना आता है, सागर खुद आता है, टीकमगढ़ आता है और निवाड़ी आता है। और निवाड़ी टीकमगढ़ से अलग होकर बना है और ये दोनों सागर संभाग के पार्ट हैं। तो सागर संभाग में कितने जिले आते हैं यह क्वेश्चन बनता है, तो छः जिले आते हैं। इसके बाद अब बात करेंगे तहसीलों की। तो सागर जिले में कौन कौन सी तहसीलें वो हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहले है बीना, और यहाँ पर एक रिफाइनरी है, भारत ओमान रिफाइनरी, उसको हम लोग आगे देखेंगे तो वो बीना में ही है, ये क्वेश्चन बनता है। और Eran भी बीना के पास है, जहाँ पर भारत में सती प्रथा का पहला उल्लेख मिला था। यह क्वेश्चन यू पी एस सी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी महत्वपूर्ण है और mp पी एस सी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो तहसील में सागर जिले की तहसील है, एक बीना है, एक खुरई है, मालथौन भी है तहसील, और ये सब सागर जिले में आती हैं तहसील। बंडा है, शाहगढ़ है, राहतगढ़ है, जयसीनगर तहसील है, सागर खुद तहसील है, गढ़ाकोटा तहसील, रहली, देवरी और केसली। तो एक बार फिर से देखते हैं सागर जिले में कौन कौन सी तहसील आती हैं। तो बीना, खुरई, मालथौन, बंडा, शाहगढ़, राहतगढ़, जयसीनगर, सागर, गढ़ाकोटा, रहली, देवरी और केसली। तो कितनी हो गई ये बारह तहसील हो गई। तो इनकी संख्या अभी घटती बढ़ती रहती है, लेकिन अभी बारह तहसील हैं। तो सागर संभाग में छः जिले आते हैं, बारह तहसील आती हैं, तो ये महत्वपूर्ण है। बाकी ऐसे क्वेश्चन डायरेक्टली नहीं पूछे जाते हैं। और ग्यारह blocks in Sagar district, there are eleven blocks in Sagar district. तो सागर जिले में कितने ब्लॉक हैं? ग्यारह। और जितनी तहसीलें ये सभी ब्लॉक हैं, बस गढ़ाकोटा को छोड़कर। तो ये सारे ब्लॉक हैं। बीना ब्लॉक है, खुरई है, मालथौन ब्लॉक है, सागर खुद ब्लॉक है, जयसीनगर ब्लॉक है, राहतगढ़ ब्लॉक है। और राहतगढ़ क्यों फेमस है? यहाँ पर एक वाटरफॉल है जो बीना नदी पर स्थित है। और एक क्वेश्चन पूछा गया था कि राहतगढ़ में जो वाटरफॉल है वो किस नदी पर स्थित है, तो वो बीना नदी पर स्थित है। शाहगढ़ है, बंडा है, रहली है, रहली में सूर्य मंदिर यहाँ का काफ़ी फेमस है, देवरी है और केसली है। तो ये सभी ब्लॉक हैं।
इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट सागर के बारे में। Eran है। भारत में जो सती प्रथा का पहला वो शिलालेख या उल्लेख मिला था या साक्ष्य मिला था वो यहीं पर सागर जिले में बीना तहसील है जो, और बीना से पच्चीस किलोमीटर दूर Eran है। एक बार आप फिर से देख लीजिए, E R A N English में और हिंदी में Eran से बोलते हैं, तो यहाँ से Eran में मिला था। और एक गुप्त काल का यह अभिलेख ऐसा है कि माना जाता है कि यह गुप्त काल का अभिलेख था सती प्रथा का। इसके अलावा सागर जिले में आठ विधानसभा हैं। तो तहसील और विधानसभा में बच्चे कंफ्यूज होते हैं। तहसील तो हैं बारह, लेकिन विधानसभा है बारह आठ। अब विधानसभा का मतलब क्या होता है? विधानसभा का मतलब होता है कि वहाँ से विधायक चुने जाते हैं। तो आठ विधानसभा हैं। नरयावली विधानसभा है एक, सुर्खी भी विधानसभा है। जैसे कि बीना है तो बीना भी एक विधानसभा है, यहाँ का खुद का विधायक चुना जाता है। खुरई और मालथौन मिलाकर एक विधानसभा है, और बंडा और शाहगढ़ मिलाकर हैं जैसे कि, और राहतगढ़ विधानसभा नहीं है और जयसीनगर विधानसभा नहीं है। ये सुर्खी में आती हैं, यह बात ध्यान रखना आपको। सुर्खी एक विधानसभा है, सागर भी विधानसभा है, और गढ़ाकोटा और रहली मिलाकर एक विधानसभा इनका विधायक चुना जाता है। देवरी में भी विधानसभा है और केसली देवरी का ही पार्ट है। तो हम लोग फिर से एक बार थोड़ा रिवीजन कर लेते हैं, इसके बाद आगे देखेंगे कि कौन से दर्शनीय स्थल हैं और क्या महत्वपूर्ण फैक्ट हैं। तो सागर संभाग में छः जिले आते हैं। कौन कौन से? छतरपुर, दमोह, पन्ना, सागर खुद, टीकमगढ़ और निवाड़ी। निवाड़ी न्यू जिला बना है, नया जिला बना है टीकमगढ़ से अलग होकर। ये दोनों सागर संभाग के पार्ट हैं। उसके बाद तहसील, तो सागर जिले में बीना तहसील आती है, खुरई तहसील आती है, मालथौन तहसील आती है, बंडा तहसील आती है, सागर तहसील आती है, राहतगढ़ तहसील आती है, जयसीनगर भी तहसील है, सागर खुद तहसील है, गढ़ाकोटा आती है, रहली तहसील आती है, देवरी तहसील आती है और केसली तहसील आती है। तो बारह तहसील हैं। और ब्लॉक कितने हैं? ग्यारह। ये सारे जो तहसील हैं यही सारे ब्लॉक हैं, ओनली गढ़ाकोटा छोड़कर, तो ये सारे ग्यारह ब्लॉक हैं। इसके बाद Eran क्यों महत्वपूर्ण है? तो भारत में सती प्रथा का पहला जो अभिलेख या उल्लेख मिला था, साक्ष्य मिला था, सती प्रथा का पहला साक्ष्य कहाँ मिला था? Eran में मिला था। Eran सागर जिले में स्थित है, बीना से बीस से पच्चीस किलोमीटर दूर है स्थित है। इसके अलावा सागर जिले में आठ विधानसभा हैं, मतलब इसका मतलब यह हुआ कि आठ विधायक चुने जाते हैं सागर से, जिनमें नरयावली है एक विधानसभा, सुर्खी विधानसभा है, सागर विधानसभा है, खुरई विधानसभा है, बीना विधानसभा है, रहली है, देवरी है, इसी प्रकार से बंडा भी एक विधानसभा है। तो अब हम लोग आगे देखेंगे कौन कौन से यहाँ पर दर्शनीय स्थल हैं और महत्वपूर्ण फैक्ट सागर जिले के। अब हम लोग बात करेंगे सागर जिले के बारे में वन लाइनर फैक्ट जो सीधे सीधे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन आता है, लाखा बंजारा झील कहाँ पर स्थित है मध्य प्रदेश में, या सागर जिला सागर क्यों फेमस है? तो सागर लाखा बंजारा झील के लिए फेमस है और ये तालाब है, ये काफ़ी फेमस है, इसका नाम है लाखा बंजारा झील।
और इसका अभी सफाई का काम चल रहा है। उसके बाद है दूसरे नंबर पर डॉक्टर हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि मध्य प्रदेश की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी कौन सी है, या मध्य प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन सा है, या मध्य प्रदेश में सेंट्रल यूनिवर्सिटी कौन कौन सी हैं, तो इन सब का जवाब है डॉक्टर हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी। मध्य प्रदेश में दो सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं, मतलब दो केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं, और डॉक्टर हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी मध्य प्रदेश का पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय है। साथ ही साथ मध्य प्रदेश का इसे पहला कॉलेज या पहला विश्वविद्यालय या विद्यालय, पहला कॉलेज या यूनिवर्सिटी इसे कह सकते हैं। इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियालीस में हुई थी और डॉक्टर हरि सिंह गौर ने इसकी स्थापना की थी। डॉक्टर हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी का पहले नाम सागर विश्वविद्यालय था और बाद में उन्नीस सौ तिरासी में इसका नाम बदलकर डॉक्टर हरि सिंह गौर, जो इसके संस्थापक थे डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय के, तो उन्नीस सौ तिरासी में इसका नाम सागर विश्वविद्यालय से चेंज कर कर डॉक्टर हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी किया गया। और डॉक्टर हरि सिंह गौर को भारत रत्न देने की मांग भी काफ़ी समय से चल रही है, इसलिए यह क्वेश्चन M P P S C और M P S I exam में बन सकता है। उसके बाद है क्वेश्चन आता है कि जवाहरलाल नेहरू पुलिस अकेडमी कहाँ पर स्थित है। ऑप्शन में दे देंगे सागर, ग्वालियर और कोई और दे देंगे, और भोपाल दे देंगे और इंदौर दे देंगे। तो जवाहरलाल नेहरू पुलिस अकेडमी कहाँ पर है? सागर में स्थित है। तो मध्य प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय कहाँ पर है? सागर में है। कौन सा है? डॉक्टर हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी। उसके बाद लाखा बंजारा झील भी सागर में है और जवाहरलाल नेहरू पुलिस अकेडमी भी सागर में है। उसके बाद एक क्वेश्चन यह बनता है कि एक तेल शोधन रिफाइनरी है, एक ऑयल रिफाइनरी है, वो किस देश के सहयोग से है सागर जिले में? तो वो है इंडिया ओमान रिफाइनरी। इसका नाम इंडिया ओमान रिफाइनरी है और यह भारत और ओमान के सहयोग से है। भारत में यह रिफाइनरी है, बीना में है। क्वेश्चन आता है कि सागर जिले में जो रिफाइनरी है वो कहाँ पर है, या मध्य प्रदेश में कहाँ पर रिफाइनरी है, तो वो बीना में रिफाइनरी है। बीना के पास ही हम लोगों ने Eran देखा था, जहाँ पर सती प्रथा का पहला साक्ष्य मिला था। तो इंडिया ओमान रिफाइनरी है ओमान के सहयोग से। ओमान की कैपिटल एग्जामों में पूछी जाती है, तो मस्कट ओमान की कैपिटल है। ये कभी कभार पूछा जाता है, एस एस सी में पूछा गया था, इसलिए मैंने आपको बता दिया। तो भारत ओमान रिफाइनरी कहाँ पर है? यह बीना में स्थित है। इसके अलावा एक क्वेश्चन आता है कि आपचंद की गुफाएं किस जिले में स्थित हैं? आपचंद की गुफाएं काफ़ी फेमस हैं और इस सागर जिले में स्थित हैं, तो आपचंद की गुफाएं भी सागर जिले में स्थित हैं। इसके अलावा एक क्वेश्चन बनता है कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी है? तो वो है nauradehi वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जिसे नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य भी कहते हैं, और यह सागर जिले में स्थित है। साथ ही साथ ये तीन जिलों की बाउंड्री शेयर करता है, सागर मिलाकर तीन जिलों की। तो नौरादेही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी सागर जिले में है, यह एक महत्वपूर्ण पार्ट है। इसके अलावा क्वेश्चन यह आता है कि राहतगढ़ वाटरफॉल किस जिले में स्थित है या राहतगढ़ वाटरफॉल किस नदी पर स्थित है?
तो राहतगढ़ वाटरफॉल सागर जिले में स्थित है और राहतगढ़ एक तहसील है सागर जिले की। और राहतगढ़ वाटरफॉल जो स्थित है वो बीना नदी पर स्थित है। बीना एक शहर का नाम भी है और बीना एक नदी भी है। और जो रिफाइनरी है जो वो बीना में ही है और Eran है जो वो बीना से बीस से पच्चीस किलोमीटर दूर है। तो एक बार फिर से देखते हैं, लाखा बंजारा झील कहाँ पर है? सागर में है और यह फेमस झील है, तालाब है। इसके अलावा मध्य प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय क्वेश्चन आता कहाँ पर है? तो यह भी सागर में है। और फॉरेंसिक साइंस लैब भी क्वेश्चन आएगा तो वो भी सागर में ही है। इसके अलावा Jawaharlal Nehru police academy question आएगा कहाँ है? तो वो सागर में है। इंडिया ओमान रिफाइनरी कहाँ है? तो वो सागर जिले में बीना में स्थित है। इसके अलावा आप चंद की गुफाएं किस जिले में स्थित हैं? तो वो भी सागर जिले में स्थित हैं। और मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य nauradehi wildlife sanctuary भी सागर जिले में स्थित है और और दो जिलों के साथ भी बॉर्डर शेयर करता है। इसके अलावा राहतगढ़ वाटरफॉल फेमस वाटरफॉल है। इसके अलावा एक नया वाटरफॉल अभी बन रहा है वो है कनकद्दर वाटरफॉल। कनकद्दर वाटरफॉल कहाँ पर फेमस है? तो ये एम पी यू पी border के पास एक गांव है, मालथौन के पास यह है, हमारी है एक गांव, वहाँ पर यह कनकद्दर वाटरफॉल जो भी काफ़ी एक पर्यटक स्थल बनने जा रहा है। इसके अलावा बीना नदी पर ये राहतगढ़ वाटरफॉल स्थित है। अब हम लोग देखेंगे और जो यहाँ पर फेमस है। तो क्वेश्चन आता है धामोनी का उर्स किस जिले में लगता है? तो धामोनी का जो उर्स है, फेमस उर्स है धामोनी का, वो सागर जिले में लगता है। या धामोनी क्वेश्चन आएगा किस जिले का पार्ट है? तो धामोनी सागर जिले का पार्ट है। क्वेश्चन आएगा कि धामोनी का उर्स कहाँ पर लगता है? तो ये सागर जिले में लगता है। सागर जिले के पास है धामोनी और यहीं पर लगता है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण है एमपी पुलिस और एमपीएसआई एग्जाम के लिए। नेक्स्ट अब हम लोग देखते हैं कि सागर जिले में कौन कौन सी नदी फेमस हैं। तो मैं अभी हम लोगों ने देखा जहां पर राहतगढ़ वाटरफॉल था, बीना नदी, बीना नदी पर राहतगढ़ वाटरफॉल है। तो बीना नदी, धसान नदी ये सागर जिले की महत्वपूर्ण नदी हैं। बीना नदी और धसान नदी, ये दोनों नदी किस नदी की सहायक नदी हैं? तो वो है बेतवा नदी। बेतवा नदी की दोनों सहायक नदी हैं। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखते हैं मंदिर, जो यहाँ की सागर जिले की महत्वपूर्ण मंदिर हैं। यहाँ पर काफ़ी सागर जिले में महत्वपूर्ण मंदिर हैं, लेकिन हम लोग महत्वपूर्ण देखते हैं। और तो रानगढ़ में हरसिद्धि माता का फेमस मंदिर है। क्वेश्चन आता है कि रानगढ़ जो हरसिद्धि माता का फेमस मंदिर कहाँ पर स्थित है मध्य प्रदेश में? तो वो रानगढ़ में स्थित है। इसके अलावा सूर्य मंदिर मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो वो है रहली। रहली का सूर्य मंदिर काफ़ी विश्वविख्यात है। और जलंधर में भी मंदिर है देवी जी का, और वो भी फेमस है। तो इस प्रकार से यह क्वेश्चन बनते हैं। तो बीना नदी और बीना नदी और धसान नदी किस जिले की प्रमुख नदी हैं? तो बीना नदी और धसान नदी सागर जिले की प्रमुख नदी हैं और ये दोनों बेतवा की सहायक नदी हैं। इसके अलावा धामोनी का उर्स भी सागर जिले में लगता है। मध्य प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय भी सागर जिले में है, डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय वो सागर में ही है। लाखा बंजारा झील भी सागर में ही है। जवाहरलाल नेहरू पुलिस अकेडमी भी सागर में ही है। सागर एक जिला है, जिला होने के साथ साथ संभाग भी है और निवाड़ी जो नया जिला बना है वो सागर संभाग में ही आता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे किसी और जिले के साथ। So thanks for watching the video, thank you.